Hello everyone, welcome back to Bhumika Ki Kitchen. तो आज मैं बना रही हूँ बच्चों और बड़ों सबको पसंद आने वाली एकदम क्रिस्पी फुली फुली सी matar ki kachori, जिसको कि आप स्टोर करके दो तीन दिन के लिए रख सकते हैं। तो चलिए हम इसे बनाते हैं। तो इन्हें बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक कटोरी गेहूँ का आटा और एक कटोरी मैदा लिया है। आप चाहें तो इसे सिर्फ गेहूँ के आटे से या फिर सिर्फ मैदे से बना सकते हैं। और इसी के साथ यहाँ पर मैंने हाफ कटोरी सूजी ली है और फिर उसी कटोरी से वन फोर्थ कटोरी से भी कम मैंने ऑयल लिया है। तो ऑयल थोड़ा सा हम कम ही यूज़ करेंगे। अभी इसमें मैंने थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया है और क्रश करके अजवाइन, इन सबको डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए, ये बाइंड हो रहा है पर बहुत ज़्यादा बाइंड नहीं हो रहा। हम बहुत ज़्यादा ऑयल इसमें नहीं डालेंगे। इसके बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करके इसका एक सॉफ्ट सा डो रेडी कर लेंगे। और अभी इसको हम लगभग पाँच मिनट इस तरह से गूँथ लेंगे। और इस चीज़ का ख्याल रखिएगा कि आपका डो थोड़ा सा सॉफ्ट हो, बहुत टाइट डो ना बनाएं आप, नहीं तो फ्राई करते समय आपकी कचौड़ियाँ फटेंगी। और अभी इसमें हमने थोड़ा सा ऑयल लगा दिया है और इसके बाद हम इसे आधे घंटे के लिए रेस्ट होने के लिए रख देते हैं। जब तक ये रेस्ट हो रहा है तब तक हम इसकी स्टफिंग रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये फ्रोज़न मटर लिया हुआ है। आपके पास अगर फ्रेश मटर है तो वो आप ले सकते हैं। और अभी इसे मैंने ग्राइंडर जार में डाल दिया है। और इसी के साथ यहाँ पर मैंने दो हरी मिर्च, थोड़ा सा अदरक और हरी धनिया डाला है। अगर आपको लहसुन पसंद है तो उसे भी आप डाल सकते हैं। इसके बाद हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो इसे में हम पानी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे ग्राइंड करते समय। और अभी हमने गैस पर एक पैन चढ़ाया है और उसमें मैंने बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल डाला है। जब हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो उसमें हम हाफ टेबल स्पून जीरा, हाफ टेबल स्पून इसमें हम अजवाइन और इतनी ही हम इसमें सौंफ डालेंगे। और इसी के साथ हम इसमें थोड़ी सी हींग डाल देंगे। इन सबको हम अच्छे से पका लेंगे।
और इसके बाद जब ये अच्छे से पक जाएगा तो इसमें हम दो टेबल स्पून भर के बेसन ऐड कर देंगे और बेसन को हम अच्छे से रोस्ट होने देंगे। और गैस की फ्लेम को हम बिल्कुल मीडियम टू लो रखेंगे। हाई फ्लेम पर हम बेसन को नहीं भूनेंगे, नहीं तो वो जल जाएगा। और जब हमारा बेसन अच्छे से भुन जाएगा तब इसमें हम ये मटर वाला पेस्ट डाल देंगे और उसको डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब हमारा ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तब इसमें हम ये ड्राई बेसिक मसाले ऐड कर देंगे। तो इसमें मैंने धनिया पाउडर थोड़ा सा और हल्दी पाउडर, गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर डाला है और इसमें मैंने अभी नमक ऐड कर दिया है क्योंकि अभी तक मैंने इसमें नमक नहीं डाला था। इसमें मैंने थोड़ा सा अमचूर पाउडर और क्रश करके कसूरी मेथी ऐड कर दी है। इन सबको डालकर हम अच्छे से मिक्स करेंगे और मटर के पक जाने तक इसे अच्छे से भून लेंगे। तो इसमें हमें पाँच छः मिनट लग जाएँगे। तो ये देखिए, हमारी मटर अच्छे से भुन गई है। तो अभी से हम ठंडा कर लेते हैं। जब हमारी स्टफिंग ठंडी हो जाएगी तो फिर हम इसकी छोटी-छोटी सी बॉल बना लेंगे या फिर आपको जिस साइज़ की कचौड़ी चाहिए उस तरह से आप बॉल बना लीजिए। आपको अगर बड़ी कचौड़ी चाहिए तो आप बॉल का साइज़ थोड़ा बड़ा रखें और अगर छोटी चाहिए तो छोटा। तो ये देखिए मैंने इस तरह से सारी बॉल बना ली हैं। इस तरह से बॉल बनाने से क्या होगा कि हमारी सारी कचौड़ियाँ एक साइज़ की बनेंगी। और आधे घंटे हो गए हैं, हमारा आटा भी अच्छे से सेट हो गया है। तो अभी से हम एक मिनट के लिए और गूँथ लेते हैं। इसके बाद हम इसका एक छोटा सा लोई तोड़ लेंगे। और इस चीज़ का ख्याल रखिएगा कि आपका जो आटा है वो थोड़ा सा हमारी स्टफिंग से ज़्यादा होना चाहिए, तभी हमारी कचौड़ियाँ अच्छी से फूलेंगी और अच्छी बनेंगी। तो इस चीज़ का आप ख्याल रखिएगा। तो अभी इस लोई को हम इस तरह से पेड़े जैसा बना लेंगे और फिर हम इसे अंगूठे और उंगली की हेल्प से किनारे किनारे से इसे हम पतला कर देंगे और बीच में हम थोड़ा सा इसे मोटा रखेंगे। इसके बाद हम बीच में इसमें स्टफिंग रख देंगे और इसे इस तरह से हम बंद कर देंगे, जिस तरह से कि आप देख रहे हो। इसके बाद हम इसे हथेली से इस तरह से प्रेस कर देंगे और फिर हम इसे उंगली और अंगूठे की हेल्प से कचौड़ी का शेप दे देंगे।
तो ये देखिए हमारी कचौड़ी बन गई है और इसी तरह से हम अपनी सारी कचौड़ियाँ बना लेंगे। तो यहाँ पर मैंने सारी कचौड़ियाँ इस तरह से बना ली हैं। तो चलिए अब इसे हम फ्राई करते हैं। तो इसे फ्राई करने के लिए यहाँ पर मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है। आपको जो भी ऑयल पसंद हो वो आप ले सकते हो। और हमारा तेल जब बिल्कुल हल्का गर्म होगा तभी हम इसमें कचौड़ी डाल देंगे। और हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे। और जब ये हमारी कचौड़ियाँ अपने आप से ऊपर आ जाएँगी तब इन्हें हम अलटते पलटते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो इस चीज़ का ख्याल रखिएगा कि आपकी गैस की फ्लेम बिल्कुल लो रहनी चाहिए, तभी हमारी कचौड़ियाँ एकदम क्रिस्पी बनेंगी। अगर आपने गैस की फ्लेम को हाई या मीडियम कर दिया तो फिर ये कचौड़ियाँ आपकी क्रिस्पी नहीं बनेंगी। तो देखिए मैंने सारी कचौड़ियों को अच्छे से फ्राई कर लिया है और इसी के साथ यहाँ पर मैंने हरी मिर्च भी फ्राई कर ली है। तो ये देखिए कितनी फूली फूली सी एकदम क्रिस्पी कचौड़ी बनी है। तो अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और ये मटर की आप कचौड़ी ज़रूर बनाइएगा। Thank you.